हेलो, इस वीडियो में हम फार्मूला टैब के टेक्स्ट फंक्शन में डॉलर फंक्शन के बारे में जानेंगे। ये यहाँ पे वैल्यूज़ दी गई हैं। अगर हम इनके आगे डॉलर साइन लगाना चाहते हैं, इसको लगाने के लिए हम यहाँ पे डॉलर फार्मूला यूज़ करेंगे। तो यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद यहाँ पे डॉलर लिखेंगे। ये डॉलर यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। ये डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद आगे दिया हुआ है नंबर, ये देखो नंबर लिखा हुआ है यहाँ पे। तो नंबर कौन सा नंबर चाहिए जो हमने चेंज करना है, ये ये नंबर चाहिए वन टू फाइव। यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ए टू। ये देखो ये सेल नेम यहाँ पे आ गया है। इसके बाद कॉमा, कॉमा के बाद डेसिमल। तो हम यहाँ पे डेसिमल सेट कर सकते हैं कि हमें कितने डेसिमल चाहिए इस वैल्यू के बाद। तो हम यहाँ पे अगर कुछ भी यहाँ पे नहीं लिखेंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे टू डेसिमल प्लेस आ जाते हैं। पहले इसको करके देखते हैं। तो यहाँ पे हम ब्रैकेट को बंद करेंगे। ये ब्रैकेट बंद की, बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमने लिखा था डॉलर, तो यहाँ पे ये जो साइन आ गया इंडियन करेंसी साइन यहाँ पे आ गया। तो यहाँ पे हमें डॉलर चाहिए। तो ये सेटिंग है, ये सेटिंग की हुई है, तो ये सेटिंग यहाँ पे आ गई है। अगर हम इस सेटिंग को चेंज करना चाहते हैं तो इस सेटिंग को हम यहाँ पे चेंज करके यहाँ पे डॉलर ला सकते हैं। तो इस सेटिंग को चेंज करने के लिए कंट्रोल पैनल ओपन करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल पैनल सर्च करेंगे। ये कंट्रोल पैनल यहाँ पे दिया गया है, यहाँ पे क्लिक किया। क्लिक करने के बाद यहाँ पे रीजन पे क्लिक किया। रीजन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे रीजन डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे एडिशनल सेटिंग यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे करेंसी टैब पे क्लिक किया। करेंसी टैब पे क्लिक करने के बाद ये देखो करेंसी सिंबल, तो यहाँ पे सेटिंग की थी इंडियन करेंसी साइन की। तो यहाँ से अगर इसको चेंज करेंगे तो ये देखो यहाँ से ये डॉलर चाहिए। तो यहाँ पे डॉलर साइन पे हम क्लिक करेंगे, ये डॉलर साइन यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद इसको अप्लाई करेंगे और इसके बाद ओके करेंगे। फिर यहाँ पे अप्लाई किया, फिर ओके किया। ओके करने के बाद इस कंट्रोल पैनल को यहाँ से बंद किया। बंद करने के बाद ये देखो ये डॉलर साइन यहाँ पे आ जाएगा। आने के बाद अगर हम इसको यहाँ से नीचे ड्रैग करेंगे तो ये देखो सभी के लिए यहाँ पे two decimal place by default यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो twelve point two five, fifteen point two five, तो ये two decimal place by default यहाँ पे आ जाते हैं।
अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि कोई भी डेसिमल प्लेस यहाँ पे नहीं आए तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ये ए टू, ए टू के बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे, ये कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे लिखेंगे जीरो, ये जीरो लिखा। लिखने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो वन टू फाइव, इसके बाद कोई भी यहाँ पे डेसिमल प्लेस नहीं आया। सभी के लिए हमें ये चाहिए, कोई भी डेसिमल प्लेस नहीं चाहिए, तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको यहाँ से नीचे ड्रैग करेंगे तो सभी का यहाँ पे डेसिमल प्लेस यहाँ से हट जाएगा। अगर हम यहाँ पे चाहते हैं कि यहाँ पे थ्री डेसिमल प्लेस आ जाए तो इसको करने के लिए हम यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। यहाँ पे तीन डेसिमल प्लेस चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको जीरो को मिटाएंगे और इसकी जगह यहाँ पे थ्री लिखेंगे। ये थ्री लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो थ्री डेसिमल प्लेस यहाँ पे आ जाएंगे। अब सभी के लिए चाहिए, यहाँ पे इसको नीचे ड्रैग करेंगे तो ये सभी के लिए यहाँ पे थ्री डेसिमल प्लेस आ जाएंगे। तो इस तरह से हम यहाँ पे डेसिमल प्लेस को कम भी कर सकते हैं और इसको ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो डॉलर यहाँ पे करेंसी साइन आया हुआ है इसकी जगह हमें यहाँ पे इंडियन करेंसी साइन यहाँ पे आ जाए तो ये यहाँ पे करेंसी चेंज नहीं होगी। ये देखो यहाँ पे इसको सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद होम टैब पे गए, होम टैब पे जाने के बाद यहाँ पे नंबर्स ग्रुप में यहाँ पे मोर बटन पे क्लिक किया, मोर नंबर फॉर्मेट यहाँ पे क्लिक किया। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सिंबल यहाँ पे दिए गया है, यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे इंडियन करेंसी सिंबल हम यहाँ पे ढूंढेंगे, ये इंडियन करेंसी सिंबल यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे हम इसको सेलेक्ट करेंगे, ये इंडियन करेंसी सिंबल यहाँ पे आ गया है। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे तो ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो ये जो इंडियन करेंसी सिंबल है यहाँ पे नहीं आया, क्योंकि यहाँ पे फार्मूला लगा हुआ है डॉलर का, तो डॉलर का फार्मूला लगा हुआ है तो इस वजह से यहाँ पे कोई भी करेंसी हम चेंज नहीं कर सकते। तो इसको डॉलर को अगर हम इंडियन करेंसी साइन में चेंज करना चाहते हैं तो इसको चेंज करने के लिए हम फिर यहाँ पे कंट्रोल पैनल पे जाएंगे। ये कंट्रोल पैनल यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद रीजन पे गए, रीजन पे जाने के बाद यहाँ पे ये रीजन डायलॉग बॉक्स यहाँ पे ओपन हो जाएगा। यहाँ पे एडिशनल सेटिंग पे जाएंगे, इसके बाद करेंसी पे जाएंगे और यहाँ पे करेंसी सिंबल यहाँ से हम इसको चेंज कर देंगे। ये देखो इंडियन करेंसी साइन यहाँ पे आ जाएगा, यहाँ पे क्लिक किया तो ये इंडियन करेंसी सिंबल यहाँ पे आ गया है। इसके बाद अप्लाई करेंगे, ओके करेंगे और इसके बाद फिर अप्लाई, फिर ओके और यहाँ से इसको बंद कर देंगे। ये देखो तब जाके ये चेंज हो जाएगा। ये जो वैल्यू है इस वैल्यू को हम कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद यहाँ पे पेस्ट करेंगे, ये पेस्ट कर दी। पेस्ट करने के बाद अब क्या करेंगे, हम इसको सेलेक्ट करेंगे।
सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे ये फार्मूला नहीं लगा हुआ है, इसको हमने चेंज करना है, इसके आगे करेंसी लिखनी है। तो हम क्या करेंगे, नंबर ग्रुप में जाएंगे, यहाँ पे मोर बटन पे जाएंगे और मोर बटन पे जाने के बाद यहाँ पे मोर नंबर फॉर्मेट यहाँ पे जाएंगे और इसके बाद यहाँ पे करेंसी पे जाएंगे। सपोज़ करो हमें ये इंडियन रुपीज़ ये करेंसी चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो इंडियन करेंसी सिंबल यहाँ पे आ जाएगा। अगर इसको चेंज करना चाहते हैं तो फिर मोर बटन पे जाएंगे, मोर नंबर फॉर्मेट, और यहाँ से करेंसी पे जाके यहाँ से इसकी यहाँ पे करेंसी चेंज कर सकते हैं। डॉलर करेंसी चाहिए, यहाँ पे क्लिक किया, डॉलर पे क्लिक किया, ये डॉलर करेंसी यहाँ पे आ गई। इसके बाद ओके पे क्लिक किया तो ये देखो ये करेंसी यहाँ पे चेंज हो जाएगी। ये करेंसी यहाँ पे चेंज हो रही है क्योंकि यहाँ पे डॉलर फार्मूला नहीं लगा हुआ है। अगर हम इसको चेंज करना चाहें तो इसको हम चेंज नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे डॉलर फार्मूला लगा हुआ है। अगर इस करेंसी को चेंज करना है तो हम कंट्रोल पैनल पे जाके, रीजन पे जाके और वहाँ पे करेंसी पे जाके इसको चेंज कर सकते हैं। तो इस वीडियो में हमने डॉलर फंक्शन के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।